दोस्तों एनर्सी 150 आज 70 दिन की स्थिति में आप देख सकते हैं और फलिया लग चुकी है और फलिया बहुत अच्छे से लग रही है इसके अंदर और बहुत बढ़िया लग रही है यहाँ पर आप देखे इसको फलिया उपर से नीचे तक पोधे के अंदर लगी हुई है जाने आ गया है फलियों में भी और 70 दिन के अवस्ता में बहुत बहुत बढ़िया लग रहा है मेरे को यह एनर्सी 150 बढ़ी जमीन के लिए बहुत बढ़िया है और हाइट देखो हाइट हाइट कमर तक है तीन फीट हाइट है इसकी डही से तीन फीट यह देखो दोस्तों एनर्सी 150 यह पूरा आपको खेच जो दिख रहा है एनर्सी 150 नई वेरेटी और कोई रोग इतना खतरनाक रोग नहीं है यहां पर देखें यह पोधे के अंदर फलिया भी दिख रही है हमको बहुत सारी फलिया लगी हुई है पाच पाच छेचे के गुच्छे हैं जहां भी फलियों के फलिया लगी हुई है सत्तर दिन की अवस्था और फूल आने अब हो गए समाप्त एक दुखका फूल आ रहे हैं यह रहे फूल एक दूखका फूल है यह एक दूखका पर फूल आना मेरे हिसाब से बहुत कम आएंगे हो गया है यह देखो पोधेक अंदर जो फल लिया बहुत सारी लगी हुई है उसमें पत्तों के पीछे भी दिख रही है वलिया तो चुप रही है पर फह फलिया तो बहुत है अराम से पुद है तो कल हमने एक प्लॉट वियू किया था एनार से 150 का जिसमें थोड़ा सा कमजोर परफॉर्मेंस था पर आज हम देखे तो बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है एक जो समस्या है यह रस चूसक की यह इस्प्रे करने के बाद भी यह समस्या बनी हुई है इसमें वहीं हम बात करें पास में ही है ज्यारा पे तीज इस तरफ महां पर इस तरह कोई समस्या नहीं है अब देखे दोस्तों बहुत शांदार परफॉर्मेंस और बहुत तगडी परफॉर्मेंस है नर्सी 150 की इस ब्लॉट की यह नीचे तक फलिया जा रही है नीचे तक फलिया बिल्कूल नीचे तक लधी हुई है तो अच्छी परफॉर्मेंस है और विद्द ज्यादा डलcy यहां पर फिर देखे बिल्द पर